ब्रेकिंग न्यूज जल महल दीग, प्रमनलाल गोस्वामी, बयूरो चीफ जिला भरतपुर, कोरोना महमारी के चलते लॉकडाउन की अनुपालना में तहसीलदार सोहन सिंग नरुका वो ऐसे चोगनपत्राम के निर्देशन में हर रोज की तरह राउंडप के दौरान शनिव को कस्बे के कामा गेट पर तीन बाइक सवार संदिग्त युवकों को पकड़ा है, बाइक पर नमबर भी नहीं था, ऐसे चोगनपत्राम के अनुसार बाइक सवार तीनों युवक हर्याना के फरीदाबाद से कामा होते हुए चोर रास्ते चुपकर डीग पहुंचे हैं, प के पास से कोई ऐसा दस्तावेज नहीं मिला है, इनके पास कोई प्रूफ नहीं मिला, ये मेडिकल डिपार्टमेंट में सर्विस है, पुलिस ने टाउन चौकी प्रभारी अजय यादव के साथ संदिग्धों को कस्बे के राज किया चिकित साल्य भिजवाया और चेक अप क कूल में बनाए गए आइसोलेशन रूम में 14 दिन के लिए आइसोलेट किया है, तीनों में से दो युवक भरतपुर के बयाना तहसील के बताई जा रहे हैं, पुलिस प्रशासन की सराहनिय सेवा है, लोगों को मायक द्वारा सतर्प किया जा रहा है, लोग डाउन में अपन कर दूज कै बताई बताई।